लेकिन जनाब आपको अब system of equations को और भी डिटेल में समझाने के लिए मैं कैलकुलेटर का यूज़ करूँगा और उस कैलकुलेटर के ऊपर हम दो equations बना के देखेंगे, फिर देखेंगे कि क्यों इस तरीके से इक्वेशन लिखना आसान है और क्यों मैट्रिक्स के अंदर इक्वेशन लिखना वो आसान है। तो लेट्स बिगिन। यहाँ पे आप जाएंगे गूगल के ऊपर लिखें desmos dot com, desmos dot com के ऊपर कुछ इस तरीके से ग्राफिंग कैलकुलेटर आ जाएगा विच इज़ टोटली फ्री। आप इसको यूज़ करें। यहाँ पे एक मैं पहली इक्वेशन लिखता हूँ three x plus two y is equal to six. ये मेरे पास एक पहली इक्वेशन बन गई, three x plus two y not twenty four y is equal to six. ये मेरे पास पहली इक्वेशन बन गई। और आपको भी पता है कि जब भी कोई इक्वेशन लिखी जाती है तो आपके पास एक लाइन आती है और उसका एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट आता है। और बेसिकली ये जो हमारे पास टू वाई हमने लिखा है, अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रहा है, थ्री एक्स यहाँ पे आ गया और हमारे पास टू वाई यहाँ पे आ रहा है। और अगर आप इसको ध्यान से देखें तो अगर मैं यहाँ पे x plus y is equal to six लिखता हूँ तो आप गौर करें कि दोनों का जो हमारे पास कोएफिशिएंट है वो इस तरीके से आ रहा है, three x plus two y is equal to six, ठीक है। और अगर आप इसको और गौर से देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि ये किस तरीके से हमारा रिलेशनशिप दिखा रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट आ गया, ये एक इक्वेशन होगी। सेकंड इक्वेशन मैं एक और यहाँ पे लिखता हूँ which is x minus y is equal to four. हाँ जी, अब गौर करें, ये हमारे पास दूसरी इक्वेशन आ गई है। तो हमने क्या करना है, इन दोनों equations को किस तरीके से हम लिख सकते हैं और देख सकते हैं कि आप देखें कि एक इक्वेशन हमारे पास इस तरीके से एक लाइन बना रही है, ये हमारे पास ग्राफ है। आप इसको जितना मर्जी जूम आउट कर लें, आपके पास ये ग्राफ ऐसा ही रहना है, सिर्फ ये जो चीज़ें हैं ये चेंज हो रही हैं। सेकंड, अगर इस पर मैं क्लिक करके दूसरी इक्वेशन दिखाता हूँ तो यहाँ पे आपको फ़र्क नहीं नज़र आ रहा होगा, यू विल बी सेइंग कि यार ये तो कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन जब आप जूम इन करेंगे आपको पता चलेगा कि हमारे पास टेन के स्केल के ऊपर अच्छा खासा फ़र्क आ रहा है। So these are two ways of writing a system of equations. हमने दो लिखी हैं और हमारे पास कुछ इस तरीके से दोनों की वैल्यू जो है वो हमारे पास आ रही है। अगर आप गौर करें, हमारे पास कुछ यहाँ पे एक इक्वेशन है, दूसरी इक्वेशन यहाँ पे है, ये हमने सिंपल तरीके से जो लिखी है and then it shows us two kind of lines जो हम uh, आगे यूज़ कर सकते हैं in representing representing a system of equation. लेकिन इससे भी आगे जो मैंने आपको पहले बताया था, मैट्रिक्स की फॉर्म के अंदर हम सेम चीज़ें लिख सकते हैं और मैट्रिक्स की फॉर्म के अंदर लिख के हमें क्या फ़ायदा होता है उसको हम देखते हैं। से for example three x plus two y is equal to six and x minus y is equal to four. ये मेरे पास दो equations हैं। अब इसको जब हमने मैट्रिक्स की फॉर्म में लिखा था, इसका कुछ इस तरीके से काम होता है, हम इसको लिखेंगे A x is equal to B की फॉर्म में, ठीक है। अब हमारे पास ए क्या है, बी क्या है और एक्स क्या है वो देखते हैं। सबसे पहले तो आपको समझना है कि जो यहाँ पे ए है, this shows coefficient matrix, coefficient मैट्रिक्स, मैट्रिक्स। और अगर आप गौर करें ये कोफिशिएंट का जो मैट्रिक्स है आई और जे हैट को ही शो करता है, ठीक है। थ्री यहाँ पे आ जाएगा वन, वन और ये सारा कुछ। सेकंड हमारे पास है एक्स। एक्स हमारे पास क्या है, these are actually variable matrix, variables matrix. और तीसरी चीज जो हमारे पास आती है B, which is actually constant matrix, constant matrix, ठीक है। इन तीनों चीजों को मिला के हमारे पास फाइनल फॉर्म आती है। अगर मैं उसको लिखूं तो कुछ इस तरीके से बनेगी जो हमने पहले भी बताया था, three one two minus one, minus का ख्याल रखना है। फिर हमारे पास दूसरा मैट्रिक्स आ रहा है which is X and Y, फिर हमारे पास इक्वल टू का निशान आ रहा है which will come like this, और फिर आएगा सिक्स एंड फोर। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रहा है। लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा, आपने सिंप्लीफाइड इक्वेशन लेके आनी है। सिंप्लीफाइड इक्वेशन से मुराद ये है कि आप कोशिश करें कि कोफिशिएंट वेरिएबल सारे के सारे रिजॉल्व हों। ये ना हो कि यहाँ पे छः जमा दस लिखा हो, आपने छः जमा दस को रिजॉल्व करना है, या दो जमा चार लिखा हो उसको रिजॉल्व करके लेके आना है। एक ही आपके पास कांस्टेंट हो और बाकी जो चीज़ें आपके पास कुछ इस तरीके से आ जाएंगी। अब इन तीन कंपोनेंट्स को अगर देखें तो ये system of equations को जब हम matrix form में लिखते हैं तो हमारे पास तीन कंपोनेंट हैं। पहला हमारे पास कोफिशिएंट मैट्रिक्स है। अगर आप गौर करें तो ये कोफिशिएंट सारे के सारे उठाए हैं हमने, एक ये तीन हो गया, एक हो गया, दो हो गया, एक हो गया, ये उठा के एक मैट्रिक्स बना दिया। एक्स और वाई उठा के एक मैट्रिक्स बना दिया, एंड सिक्स और फोर उठा के हमने एक मैट्रिक्स बना दिया। अब जब हम इन तीनों को मैट्रिक्स की फॉर्म में लिखते हैं, इसका फ़ायदा हमें क्या है, इसके एडवांटेजेस हमें कौन-कौन से हैं। matrix form में लिखने के कई एडवांटेजेस हैं, मैं कुछ आपके सामने गोश गुजार करता हूं ताकि आपको समझ आए कि हम matrix form में क्यों चीज़ों को लेके जाते हैं। पहली बात तो सिंप्लिसिटी, बहुत सिंपल है, आप समझ सकते हैं। अच्छा, एक कोफिशिएंट है, दूसरे एक्स वाई हैं और तीसरा हमारे पास कांस्टेंट है। और ये सिंप्लीफाइज करता है रिप्रेजेंटेशन को, ख़ास तौर पे जब बहुत बड़े लार्ज नंबर्स आपके पास आ जाते हैं। से फॉर एग्जांपल, जब आप किसी भी एक इमेज को इक्वेशन के फॉर्म में लिखेंगे वो बहुत मुश्किल हो जाएगा, but on the other side आप सिर्फ इसका एक मैट्रिक्स बना देंगे किसी भी इमेज का, तो वो आपके सामने आसानी के साथ आप उसको देख सकते हैं। वो मैट्रिक्स आपके पास बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, फोर बाई फोर का भी, सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का भी, हंड्रेड बाई हंड्रेड का भी हो सकता है। इट्स अप टू यू, जितनी भी बड़ी आपके पास इमेज है। सेकंड, आप डिफरेंट मैट्रिक्स ऑपरेशंस अप्लाई कर सकते हैं, मैट्रिक्स ऑपरेशन या मैट्रिसेस के ऑपरेशंस जो है अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि मल्टीप्लिकेशन आप कर सकते हैं, division, and there are many other डिटर्मिनेंट को फाइंड आउट कर सकते हैं, और आप बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन करके फाइंड आउट कर सकते हैं कि एक्स और वाई क्या होगा, इजी पीजी होगा। और इसमें ख़ास तौर पे आपके पास मेथड हर एक स्टेप पे चेंज भी हो रहे होते हैं। तो एप्लीकेशन ऑफ linear algebra की टेक्निक्स जो है उसके अंदर आप डिटर्मिनेंट फाइंड कर लेंगे, मैट्रिक्स इन्वर्जन फाइंड आउट कर लेंगे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मैट्रिक्स का फ़ायदा ये है कि आप डिटर्मिनेंट इसका फाइंड आउट कर सकते हैं, डिटर्मिनेंट आप सेकंड पे फाइंड आउट कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल इन्वर्जन यानी कि इन्वर्स, इन्वर्स आप फाइंड आउट कर सकते हैं, और आप आइगन एनालिसिस, आइगन वैल्यूज़ का एनालिसिस कर सकते हैं, which we are going to learn इंशाल्लाह वेरी सून। आइगन वैल्यूज़, ठीक है, determinant, inverse, eigen values, matrix के ऑपरेशन है जिसमें एलिमिनेशन मेथड होते हैं, and there are many other method जो हम अभी आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे। यानी कि कहने का मकसद ये है कि जब आप सिंप्लीफिकेशन की तरफ जाते हैं और मैट्रिक्स ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, then it becomes much easier to resolve an equation. बजाय इसके अगर आपकी इक्वेशन इतनी बड़ी हो, ढेर सारी डायमेंशन हो आपके पास एक्स वाई जी, और इसमें आगे आगे आप चलते जाओ और एट द एंड आपके पास कितने सारे नंबर हो, तो आप उसको रिजॉल्व करना आपके लिए मुश्किल हो जाता है। There are libraries in Python which can do that, but on the other side matrix operation are much simpler, खासतौर पे जब से कंप्यूटर विजन का दौर दौरा स्टार्ट हुआ है। And last but not the least is the computational efficiency. Computational efficiency, computational efficiency क्यों? क्योंकि जो डेटा स्टोर होता है ना, डेटा वो किसी एक स्ट्रक्चर में स्टोर होता है ऑन अ पीसी, ठीक है। बजाय इसके कि equations को आप रिजॉल्व करके किसी फॉर्म में लिखें, उसका बेहतरीन तरीका ये है आप ज़ीरो वन कोड के अंदर, बाइनरी कोड के अंदर उसके मैट्रिक्स इंफॉर्मेशन की बेस पे बाइनरी कोड बनाएं और बाइनरी कोड की बेस पे आप उसको स्टोर कर दें, ठीक है। और जो कंप्यूटर्स हैं वो यूजुअली मैट्रिसेस को ज़्यादा तरजीह देते हैं और ईजीली रिजॉल्व करते हैं एज़ कंपेयर टू equations. आपने देखा होगा कि हम अब जैसे जिस डिस्मॉस के ऊपर गए हैं, ग्राफिकल कैलकुलेटर है, इसके पीछे जो है वो मैट्रिसेस की इंफॉर्मेशन चल रही होती है। से फॉर एग्जांपल उसको पता है कि हर मैट्रिक्स हर एक डब्बे को शो, हर एक एलिमेंट जो है मैट्रिक्स का वो एक डब्बे को शो कर रहा है, and then they are showing us kind of lines like this, ठीक है। और सेकेंडली कंप्यूटेशन तो ईजी है, और पाइथन की लाइब्रेरीज भी प्रेफर करती हैं कि आप मैट्रिसेस पे काम करें बजाय इसके किसी और चीज़ पे, ठीक है। तो आपके पास मैट्रिसेस की कई फॉर्म है, अरेज भी हैं, आपको पता है जो मैंने आपको बताया था अरेज, नमपाई जो एक लाइब्रेरी है, अगर आप उसमें देखें न्यूमेरिकल पाइथन जो है उसके अंदर अरेज चल रही हैं, वन डायमेंशनल अरे होगी, टू डायमेंशनल अरे होगी। अगर टू डायमेंशनल अरे है, टू बाई टू की हम बना रहे हैं तो ये भी हमारे पास इस तरीके से आ जाती है। एंड देन हमारे पास अगर टू बाई टू का एक मैट्रिक्स आ गया टू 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 टू, ये भी इसी तरीके से चल रहा है। फिर हमारे पास टेंसर्स आएंगे आने वाले दिनों के अंदर, टेंसर्स, ठीक है, उसके लिए जो लाइब्रेरी है वो टेंसर फ्लो है। And then there is another library called PyTorch, जिसके लिए कंप्यूटेशन होगी नमपाई की तरह ही है, but they can use G P Us on that. मतलब ये कि आज के दौर के अंदर जितना जी पी यू की इंडस्ट्री जो है बूम पकड़ गई है और बाकी इंडस्ट्रीज कंप्यूटेशन की बूम पकड़ी है data science के अंदर, इस वजह से सिंप्लिसिटी यही है, आसानी यही है, कंप्यूटेशन को बढ़ाने का तरीका यही है कि आप मैट्रिसेस के ऑपरेशंस को समझें, टेंसर्स के ऑपरेशंस को समझें, which we are going to actually discuss in in upcoming days. लेकिन अगर आप equations के सर पे रहते हैं then you have to be very complex in in things. इसी वजह से पुराने ज़माने के अंदर, यानी कि आज से कुछ दस पंद्रह बीस तीस साल पहले, लोग ज़्यादातर फोकस कर रहे होते थे system of equations के ऊपर, उनको मैथमेटिकली रिजॉल्व करते थे और मैथमेटिकली रिजॉल्व करके बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो फाइंड आउट करते थे। बेसिक समझना ज़रूरी है, but on the other side अगर आप अप्लाइड साइड पे जाते हैं तो मैट्रिसेस को समझना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है और मैट्रिक्स को समझ के ही आप ईजिली आगे मूव कर सकते हैं। ठीक है जी, तो होपफुली आपको समझ आ गई होगी। तीन पॉइंट्स जो मैंने अभी आपको बताए हैं, मैं दोबारा से उनको रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट है जनाब, मैट्रिक्स जो हैं वो सिंप्लीफाई कर देते हैं चीज़ों को। मैट्रिक्स के बहुत ज़्यादा ऑपरेशन हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। And then the third one is computational efficiency matrices की ज़्यादा होती है as compare to equations. Hopefully आपको ये समझ आ गई होगी। अब आप कहेंगे यार ये छोटी सी इक्वेशन लिखी है ग्राफिकल कैलकुलेटर पर तो फ़ौरन चल गई थी। और भाई वो छोटी सी इक्वेशन थी दो वेरिएबल्स के साथ। जस्ट इमेजिन आपके पास एक हज़ार या सत्तर हज़ार इमेजेस का डेटा है और सत्तर हज़ार के सत्तर हज़ार मैट्रिक्स आपके पास आ रहे हैं, मैट्रिसेस, तो आप कैसे करेंगे? समझ आई बात क्यों? इसी वजह से मैं कह रहा हूँ मैट्रिसेस को समझना सीखें। मशीन लर्निंग खासतौर पे कंप्यूटर विजन के अंदर मैट्रिक्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। On the other side system of equation समझना भी बहुत ज़रूरी है।